दोस्तों, शमी के पौधे में ये गलती कभी मत करना। अगर घर में लगा है शमी का पौधा तो ये जानकारी आपको जरूर जाननी चाहिए। कहीं आप शमी के पौधे के साथ ये गलतियां तो नहीं कर रहे। पढ़ सकते हैं लेने के देने। शनिदेव अत्यंत क्रोधी हो सकते हैं। दोस्तों, शनिदेव को न्यायाधीश का दर्जा प्राप्त है, इसीलिए जब शनि की महादशा आती है तो बनते काम भी बिगड़ने लगते हैं। आपको बता दें, शनिदेव का अस्थायी रूप से शमी के पौधे में वास होता है। शमी का पौधा घर में लगाने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और उस व्यक्ति को राहु केतु शनि के बुरे प्रभावों से बचाव मिलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, शमी का पौधा घर में यूं ही नहीं लगाया जाता। इस पौधे को घर में लगाने से पहले कुछ बातों का ध्यान जरूर रखें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर वन, अगर नियमित शमी के पौधे की पूजा की जाए व सरसों के तेल का दीपक नियमित तौर पर जलाया जाए तो शनि दोष और वास्तु दोष बहुत जल्द दूर हो जाता है। धीरे धीरे उस घर में खुशियां आ जाती हैं, धन दौलत सब कुछ हासिल हो जाता है और कर्ज भी उस व्यक्ति के ऊपर नहीं होता। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं भी शनिदेव की आराधना और पूजा करता हूं। जो व्यक्ति सच्चे दिल से शमी की पूजा करता है तो शनिदेव उस व्यक्ति का कभी बुरा नहीं करते। वो व्यक्ति हो जाता है धन दौलत से मालामाल। शनिदेव बहुत खुश होते हैं। दोस्तों, नंबर टू, शमी का पौधा घर पर लगाने से घर से नकारात्मक प्रभाव दूर हो जाता है। आप मानो या ना मानो, अगर किसी दुश्मन ने आपके घर में टोने टोटके अगर किए होंगे तो शनिदेव उसका नाश कर देते हैं। ऐसे में आपके घर में कोई भी बाहर का व्यक्ति टोना टोटका नहीं कर सकता। भूत बाधा सब भाग जाते हैं। दुश्मनों से परेशान व्यक्ति को शमी के पौधे की विशेष पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने पर दुश्मनों पर विजय प्राप्त होती है और ये सौ प्रतिशत सही है, क्योंकि भगवान राम ने रावण से युद्ध करने से पहले शमी वृक्ष की पूजा की थी और मांगा था वरदान कि रावण से विजय प्राप्त हो, और इसी के चलते शमी के पौधे को मन्नत का पौधा भी कहा जाता है। दोस्तों, नंबर थ्री, शनिदेव अत्यंत क्रोधी देवता हैं। इनकी पूजा पाठ में छोटी सी गलती होने पर भी इन्हें क्रोध आ जाता है और जब शनि प्रसन्न होते हैं तो व्यक्ति को राजा बनते हुए देर नहीं लगती। ऐसे में अगर आपके घर में शमी का पौधा लगा है तो ये गलतियां करने से बचें। कई लोग जाने अनजाने में पौधे को गलत दिशा और गलत जगह पर रख देते हैं, जिससे उस व्यक्ति की बर्बादी का कारण बनता है, साथ ही मृत्यु का कारण भी बन सकता है।
जैसे कि इस पौधे के पास ठीक नाली नहीं होनी चाहिए, कूड़ा कचरा, गंदी मिट्टी उसके आसपास नहीं होनी चाहिए। जब भी आप पौधे को लगाएं तो उसमें गोबर, खाद या कंपोस्ट ही लगाएं और साफ मिट्टी का इस्तेमाल ही करें। केमिकल का इस्तेमाल भूल से भी ना करें। जो व्यक्ति ऐसी गलती करता है तो सीधे तौर पर बर्बादी शुरू हो जाती है। ऐसे घर पर आ जाती है गरीबी। और जो लोग शमी के पौधे की केयर बहुत अच्छे से करते हैं तो उस घर में धन दौलत का लगता है अंबार। शनिदेव भी उस व्यक्ति से प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों नंबर फोर, कहां लगाएं शमी का पौधा और कहां नहीं। शमी का पौधा आप अपने बगीचे में लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं और बालकनी में भी लगा सकते हैं। सवाल ये होता है कि वहां पर साफ सफाई होना जरूरी है। शमी के पौधे को आप घर से निकलते समय ऐसी दिशा में लगाएं, जब भी आप घर से बाहर निकले तो ये आपके दाहिने हाथ की तरफ हो और उसी दिशा में इस पौधे को लगाएं। शमी के पौधे को छत पर भी लगा सकते हैं। छत पर इस पौधे को आप दक्षिण दिशा में रखने की कोशिश करें। अगर रोशनी नहीं आती तो आप इसे पूरब दिशा या ईशान कोण में भी लगा सकते हैं। दोस्तों नंबर फाइव, पूजा में सरसों के तेल और शमीबा पीपल के पास सरसों के तेल का दीपक जलाएं तो हमेशा इस बात का ध्यान रहे कि तेल को दीपक में डालते समय या शनि देव पर चढ़ाते समय पूरा तेल बहा देना है, घर पर तेल को नहीं लाना है। और यदि घर पर शमी के पौधे में दीपक जलाना हो तो यही काम करना है, तेल को नहीं बचाना है, सारा तेल दिए में डाल देना है। सरसों के तेल को आप जरूरत के हिसाब से किसी भी शीशी में ले लें ताकि दीपक उसी मात्रा में जले जिस मात्रा में आपने सरसों का तेल लिया है। शनिवार के दिन शनिदेव को तेल चढ़ाया जाता है, वापस नहीं लाया जाता। अगर आपने ऐसा किया तो सीधे तौर पर शनिदेव क्रोधित हो सकते हैं। जय शनिदेव, जय बजरंगबली, जय श्री।